इस वीडियो में हम बात करेंगे धनू रासी और लगन वालों के लिए अक्टूबर 2021 का गोचर कैसा रहेगा तो यहाँ पर आप इस वीडियो को अपने लगन से फोलो कीजिए अगर आपको आपका लगन पता नहीं हो और आप चंदर रासी से हर वीडियो को फोलो करते हैं तो आप चंदर रासी से भी वीडियो देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे रासी और लगनिस्तान की स्वामे गुरू के बारे में और गुरु के अगर गोचर को दिखा जाए तो गुरु का जो गोचर रहेगा गुरु मकर में रहेगे और वक्री स्थिति में रहेगे साथ में यहाँ पर इनकी साथ सनी भी यूती कर रहे हैं तो यहाँ पर धन की वर्दी आपको जरूर देखने को मिलेगी लेकिन जो भी पैसा आएगा वो धिरे-धिरे आएगा और फिलाल क्योंकि यहाँ पर सनी वक्री स्थिति में चल रहे हैं इसलिए थोड़ी आपको प्रेशानी हो चकती है धन को लेकर और यहाँ पर कुछ ऐसे फैसले जो आपने पहले लिए नहीं है अपनी प्रोपर्टी के बारे में अपने धन के बारे में कुछ कहीं पर आपका लेन देन चल रहा है प्रोपर्टी का तो वो कारी आपके बनने वाले साथ साथ में फैमिली के साथ आपके समन थोड़ी बहुत बिगड़ भी सकते हैं पर आप काफी क्योंकि कड़े फैसले आप लेने वाले तो ये जो फैसले लेंगे आप अपनी फैमिली के लिए लेंगे और आप खुद के लिए भी लेंगे खानपान में कुछ बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है इस समय आपको नोनवेज का सिवन बिलकुल भी नहीं करना चाहिए साथ में आपको जो भी बदलाव आप करना चाहते है अपनी सिहत के अकोर्डिंग ही करना चाहिए अब यहाँ पर गुरू और सनी वानिस्तान में है ऐसे में आप कुछ भी गलत नहीं बोलेंगे आप जो भी बात होगी वो बिलकुल सठीक तरेके से बोल देंगे इससे आपके कुछ लोगों से जो रिलेशन है वो भी खराब हो सकते तो यहाँ थोड़ी दिक्कत आपको आ सकती है लेकिन गुरू और सनी की जो यह यूती है यह आपके लिए काफी अच्छी यहाँ पर बन रही है अब अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर गुरू की बात करें तो गुरू फोर्थ हाउस के भी स्वामी ऐसे में कोई भी प्रोपर्टी का लेंदेन करना हो किसी की साथ धन का लेंदेन करना हो उन कारियों में इस समय आपके लिए अच्छा रहेगा और यहाँ पर देखी चंद्रमा की दृष्टी पढ़ रही है एसे में अच् आप कही हैं बहुत अच्छी तरह से इस समय करने वाले अप सबसे ज्याधा चिंतित अपने फैम्ली के लिए ही रहेंगे इसके साथ क्योंकि गुरू यहाँ पर फोर्थ हाउस के भी स्वामी ऐसे में देखे घर से जुड़ी हुई कुछ जो समझ से हैं वो भी आपके सामने आ सकती है लेकिन उनका आप काफे अच्छे से निप्टारा कर लेंगे यह जो महिना रहेगा इसमें आप कई ऐसे सही और अच्छे डिसिजन लेंगे जो बहुत ही सॉलिड डिसिजन होंगे और जिनको आप आने वाले समय में बिल्कुल भी नहीं बदलने वाले इसके बाद हम यहाँ पर बात करते सनी की सनी जो की सेकेंड और थर्ड हाउस के स्वामी बनते और यहाँ पर जो सनी की स्थिति है 11 अक्टूबर तक यह यहाँ पर वक्री स्थिति में चल रहे है तो 11 अक्टूबर तक का जो समय है इस महिने का वो थोड़ा धन को लेकर लेकिन गलत कारियों से आप धन इकठा नहीं करेंगे साथ में ये वानिस्तान का सनी है तो आपको वानि को लेकर किसी परकार की कोई दिक्कत आ रहे हैं कोई अन्य परकार की फैमिले की साथ रिलेशन्स खराब हो रहे हैं या किसी अन्य वेक्ति की साथ आपका विभार खराब हो चुका है तो अभी सनी जैसे ही मारगे होंगे 11 अक्टूबर के बाद आपको सनी के काफी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे साथ में आप अपने फैमली के लिए अपने खुद के लिए और परिवार के लिए काफी मेहनत इस महिने में करने वाले इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं यहां पर और बात करते हैं यहां पंचम भाव के स्वामी मंगल के बारे में, देखिए मंगल का जो गोचर रहेगा मंगल कन्यारासी में रहने वाले, ऐसे में पंचमेश और बारवे भाव के स्वामी होकर मंगल आपके टेंथ हाउस में, जो लोग कोई creative field में उनको काफी फाइदा होगा, यहाँ पर यह से जुड़े हैं, भले आप किसी भी ऐसे field से जहाँ पर बहुत ज़्यादा तेजी से आपको decision लेने होते हैं, बहुत fast decision लेना हो, बहुत तेजी से कारिय करना हो, बहुत ज़्यादा सारिक, छमता का उपयोग होता हो, उन कारियों में काफी अच्छे आप रहेंगे, साथ मे आपके अपने कारिय अच्छे तरसे समंदित हो सकते हैं, इसके साथ ही देखें, मंगल 10th house में आ रहें, और ये बारवे भाव के स्वामी है, ऐसे में जिनका जोब बाहर है, जो foreign में जोब कर रहें, उनका जोब में कुछ न कुछ बदलाव आ सकता है, या अभी आप मालीज चाहते हैं, फिलाल जो बगेर में, वो आप कर सकते हैं, इसके साथ ही देखें, मंगल है, वो पंच में सोकर आ रहे हैं आपके, तो पंच में सोकर आ रहे हैं, आप अपनी creative skills को लगाएंगे, तो जो लोग creative field में काम करते हैं, जो उनका जिसका काम मालीजे किसी का, ऐसा है, जो बिलकुल professional काम है, और creative field का काम है, उनको काफी benefit यहाँ पर मिलने वाला है, इसके साथ ही हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, और बात करते हैं, यहाँ पर आगे बढ़कर सुकर के बारे में, देखें, सुकर का जो गोचर रहेगा, सुकर यहाँ पर, जो 2 October से आएंगे, व धनलाब का संकेत आपको अच्छे से मिल रहा है, लेकिन सुकर जो की लाविस्तान का स्वामी होकर बारवे भाव में जा रहे हैं, यहाँ दो तारिक से चले जाएंगे, दो October से, तो साथ साथ हलंकि धन आएगा अच्छी मात्रा में, लेकिन इसके साथ आपका जो खर्चा है वो भी काफी बढ़ जाएगा, और यहाँ जो मंगल आएंगे वो आपको संतान की प्राप्ति दे सकते हैं, और धन का खर्चा हलंकि आपका बढ़ता ही रहेगा, तो पैसे का जो खर्चा है इस महिने में आप रोक नहीं पाएंगे, साथ में देखिए यह केतु के साथ सुक वो कैश को दर्शाता है, तो धन को लेकर थोड़ी वो दिक्कते आ सकती है, आपका पैसा कहीं फस सकता है, आपको कोई लाब मिलना था किसी बरकार का, वो कहीं न कहीं आपको लेट मिलेगा, या बाद में अभी और ज्यादा भी वेट करना पड़ सकता है, इसके इलावा य कोई न कोई बहुत बड़ा खर्चा कर देंगे, कोई लग्जरी चीज के लिए खर्चा कर देंगे, तो यह जो खर्चें वो यहां से नजर आते हैं, साथ साथ में यहां पर देखिए अगर बात करें तो केतु के साथ ही यह यूति कर रहे हैं, तो यहां पर थोड़ा डिट जैसा कोई काम है आपका या किसी अन्य परकार का कोई काम है बिजनस है तो उसमें फाइदा जरूर होगा साथ में आपको विदेश से फाइदा हो सकता है अब हम यहां पर आगे बढ़ते हैं और सुक्र का जो देखिए गोचर चेंज होगा 30 अक्टूबर को होगा तो 30 अक्ट कर रहें धनु में तो यह अगले महिने में ही धनु में रहने वाले पूरी तरह से अब यहां अगर हम आगे बढ़ें तो बात करते सबसे पहले बुद्ध के बारे में देखिए बुद्ध का जो गोचर है धनु वालों के लिए इस महिने में काफी ज़्यादा इंपोर्टे हो जाता है अब बुद्ध की जहां तक हम बात करें बुद्ध देखिए दो अक्टूबर से कण्या में आ रही यानि महिना आपके लिए काफी अच्छा है लेकिन वक्री स्तिति में आ रहे और 18 अक्टूबर तक वक्री रहने वाले ऐसे में जोब को लेकर कुछ ना कुछ ब मामले में अपने प्रोफेशन के मामले में वो काफी फास्ट होगा आप अपने प्रोफेशन को बदलना चाहते हैं अपने जोब को बदलना चाहते हैं जोब में कुछ भी आप चैंजिस चाहते हैं तो वो आपको यहां पर देखने को मिल सकता है इसके लावा बुद्ध यह को आ सकती है 18 तारिक तक बट ये बुद्ध का गोचर अवरल काफी अच्छा है तो बुद्ध का वक्री होने का मतलब है आपको कोई न कोई अगर बदलाव करने हैं कोई चेंजेज करने हैं अपने कोई डिसीजन बदलने हैं अपने प्रोफेशनल केरियर को लेकर तो वो आप इसमें कर सकते हैं बुद्ध के गोचर में और ये समय आपके लिए 18 अक्टूबर तक कर रहेगा 18 के बाद जैसे ही ये मारगी होंगे वैसे ही आपको काफी अच्छा रिजल्ट देंगे तो आपकी जोब लग सकती है प्रमोशन मिल स इसमें सरकारी जोब मिलने के भी काफी अच्छे चांसे रहेंगे और मंगल हालांकि यहाँ पर विवाद भी थोड़ा करवा सकता है आपका अपने बोस के साथ तो थोड़ा यहाँ पर आपको सांत रहना चाहे और जोब के लिए आप अपना जो हग होगा उसके लिए आप ह चेंज होगा उसके आने की समभावना बहुत ज्यादा रहेगे 18 अक्टूबर के बाद इसके बाद हम यहाँ पर अगर बात करें तो सब्तम भाव के भी स्वामी बनते ऐसे में देखिए आपको अपने पार्टनर का भी अपने जोब में अपने काम में काफी अच्छा सयोग मिल जाएगा अगर आप बिजनस करते हैं तो बिजनस के लिए भी आपके लिए समय काफी अच्छा है इस महिने का एंड का जो टाइम होगा वो काफी बेहतर रहने वाला है इसके साथ ही देखिए बुद्ध का टेंथ हाउस में होना यानि बुद्ध का अगर कोई आपका ऐ इस महिने में अस्टम भाव में रहने वाले तो यह जो चंद्रमा है थोड़ा डिप्रेशन आपको देंगे और थोड़ी परेशानी आपको आएगी हालांकि अचानक धनलाब दे सकते हैं प्रोपर्टी से दे सकते हैं पैत्रिक संपती से दे सकते हैं या आपके ससुराल पक से दे सकते हैं लेकिन थोड़ा बहुत डिप्रेशन आपको फिल हो सकता है इसके बाद चंद्रमा यहां पर यह आपके भाग्ये भाव में चले जाएंगे जहां आपको भाग्ये का काफी अच्छा साथ मिलेगा और यह चंद्रमा आपके लिए काफी अच्छे रहने वाले इसके बाद इनका जो दो डाई दिन का गोचर रहेगा चंदरमा आगे बढ़ते रहेंगे। अब अगर हम बात करें सूरिय के बारे में तो देखें सूरिय का गोचर इस महने में काफ़ी important हो जाता है आप लोगों के लिए और सूरिय की जहां तक बात है सूरिय 17 अक्टूबर तक कन्यारासी में ही रहने वाले और 18 अक्टूबर तक यहां बुद्ध वक्री हैं ऐसे में हलांकि पूरा जो लाब मिलेगा आपको वो तो बुद्ध के यहां मारगे होने के बाद ही मिलेगा लेकिन क्योंकि सूरिये भी रह रहे हैं कन्या में ऐसे में सरकारी कोई काम हो, सरकारी कोई लाब मिलना हो वो 17 अक्टूबर तक भी आपको मिल सकता है इसके सासाथ जो लोग आभी बिलकुल फ्रेस जोब के लिए देख रहे हैं सरकारी जोब हो या किसी भी अन्य परकार का कोई आपको कारी करना हो कोई भी decision लेना उसके लिए समय काफ़े अच्छा है साथ में आप अपने घर के कारियों को भी काफ़े अच्छे से manage कर पाएंगे घर को भी काफ़े अच्छे से समाल पाएंगे तो सूरिय का यहां पराना आपको promotion दिला सकता है सूरिय आपके परतिष्ठा में वर्दी करेगा इसके बाद सूरिय चले जाएंगे तुला में तो 17 अक्टूबर के बाद तुला में यह जा रहे हैं यहां यह नीच के हो जाते हैं ऐसे में थोड़ी बहुत परिशानी आपको अपने बड़े भाई के साथ रिस्तों में आ सकती है अगर आपका कुंडि का सूरिय काफी अच्छा है काफी बहतर रिस्तिति में है तो यहां का सूरिय आपको बहुत जैदा नुक्सान नहीं करने वाला इसके साथ ही देखें यहाँ पर आपको अगर कहीं आप कोई बहुत VIP लोगों से कोई सपोर्ट लेना हो कोई बहुत बड़े लोगों से आपके कांटेक्ट्स हो उनसे आपको थोड़ा बहुत benefit यहाँ पर देखने को मिलेगा अब लगबग हमने देखी सबी ग्रहों के बारे में यहाँ पर चर्चा किया अगर राहू केतु की बात करें तो देखी हम बहुत ज़्यादा बातें नहीं करेंगे अगर आपको राहू का मेश रासी वाले गोचर का वीडियो देखना आप प्लेलिस्ट में चेकर शकते हैं दनूरासी और लगन वालों के लिए आपको वीडियो मिल जाएगा इसके बाद हम देखते हैं कुछ खराब और कुछ अच्छे दिन आपके लिए कौन कोल से रहने वाले तो अगर सबसे पहले बात करीजाएं आपके लिए कुछ खराब दिन जो आपको रहने वाले सबसे पहले जब चंद्रमा वर्षब में गोचर करेंगे तो यहां यह राहू के साथ भी रहेंगे टोरस में और 2324 को इनकी यह इस्तिती बनेगी आपके 6th house में ऐसे में आपका रूटीन बहुत ज़्यादा खराब रह सकता है आपको डिप्रेशन आ सकता है ब्रहम का सिकार हो सकते हैं हेल्थ कराब हो सकती है इसके लवा किसी के साथ भी धनका लेन देन करते हो काफी ज़्यादा दिक्कत आपको आएगी हलंकि राहू के साथ होने के वज़े से आप सारी जो situations हैं उनको काफी अच्छे से handle भी कर लेंगे बट फिर भी थोड़ा बहुत यहाँ पर परेशानी आने ही बाली है चंद्रमा का गोचर जब अपनी खुद की रासी में रहेगा 28 और 29 को तो थोड़ा depression फील होगा इसके लवाँ थोड़ी बहुत परेशानी आपको शुरू में आने वाली है इन दिनों में लेकिन ये आपको चंद्रमा जो है अच्छानक लाब करवा सकता है और एक्सिडेंट वगेर होने के भी chances रहने वाले है उसके बाद चंद्रमा नो और दस तारिक को यहां ये आएंगे स्कोर पयों में यान इवर्सिक में तो नो और दस तारिक का जो सामय है आपके लिए कोई भी decision लेने के लिए अच्छा नहीं है साथ में विदेश से जुड़े हुए कारियों के लिए हालंकि अच्छा समय है विदेशों से लाब हो सकता है या आप विदेश यात्रा करना चाहते हैं विदेश से अपने देश में आना चाहते हैं किसी भी परकार से आपको फाइदा यहां पर होगा लेकिन आप परिशानी में पढ़ेंगे हेल्थ को लेकर और आप किसी भी परकार से अपना कोई नुकसान करेंगे अपने गलत डिसिजन की वज़े से ये कुछ खराब दिन आपके लिए 6 दिन ऐसे हैं जहां थोड़ी परिशानी आ सकते हैं इसके बाद कुछ अच्छे दिनों के अगर बात करें तो यहां पर लगभग आपके लिए जो दिन निकल कर आ रहे हैं 15, 16, 17, 20, 21 और 30 और 31 तारिक ये आपके लिए काफी अच्छे दिन रहने वाले हैं इन दिनों में अपना कोई भी आप काम निप्टा सकते हैं कोई भी पेंडिंग काम कर सकते हैं किसे भी परकार का कारी हो आपका इन दिनों में सफल रहेगा तो फिलाल देखिए हमने सबी जो ग्रह हैं उनके गोचर के बारे में जर्चा की है फिलाल आपके लिए वीडियो में इतना ही